इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दे क्योंकि इन में से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पर सक सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में चली, पेट खराब होना, और चकते हैं. इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आम तोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दब अगर आपको या लिवसे संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वह आपको एक उचित डोस दे सके गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए पिरिटन सीए सिर्फ के मुख्य इस्तेमाल सूखी खांसी का इलाज पिरिटन सीए सिर्फ के फायदे सूखी खांसी का इलाज सूखी खांसी, जिसे non-productive काफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई काफ या बलगम नहीं बनता है। इससे परेशानी होती है, आम तोर पर यह गले में खरक्रेपन से जुड़ा होता है और यह जुकॉम, फ्लू, अलजी और गले के इरिटेंट के कारण हो सकता है। पिरिटेंस यह सिर्फ सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। यह दबा अलजी के लक्षनों, जैसे आँखों से पानी आना, छीक आना, नाग बहना या गले में खराश से रहत देगी और आपकी देनिक गतिविदियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी यह दबा सुरक्षित और प्रभावी है। पिरिटेंस यह सिर्फ आम तोर पर कुछ मिंटों के भीतर काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई गंडों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर परची में लिखे गए गए अनुसार लें। जब तक आप पिरिटेंस यह सिर्फ का इस्तेमाल कैसे करें। इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे मापने वाले कपसे मापें और फिर पियें। इस्तेमाल करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं। पिरिटेंस यह सिर्फ को खान झाल झाल